नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Ranchi के मोरहाबादी में full dress rehearsal. Full dress rehearsal के दौरान गणतंत्र दिवस पर आयोजित होने वाले सभी कार्यक्रमों को रियल टाइम दोहराया गया। उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने वरीय पुलिस अधीक्षक के साथ परेड का निरीक्षण कर मार्च पास्ट की सलामी ली। Ranchi के वरीय पुलिस अधीक्षक किशोर कौशल द्वारा परेड पार्टियों को संबोधित करते हुए आवश्यक सुधार के निर्देश दिए गए। इसके अलावा आला अधिकारियों द्वारा कार्यक्रम स्थल का मुआयना कर तैयारियों का जायजा भी लिया गया एवं बेहतर व्यवस्था को लेकर निर्देश दिए गए। फुल ड्रेस रिहर्सल के बाद प्रतिनियुक्त पदाधिकारियों की ज्वाइंट ब्रीफिंग की गई। इस दौरान जिला स्तरीय पदाधिकारियों के साथ पुलिस पदाधिकारी भी उपस्थित थे। ब्रीफिंग के दौरान सभी अधिकारियों को उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी एवं वरीय पुलिस अधीक्षक द्वारा जारी संयुक्त आदेश के बारे में विस्तृत जानकारी दी गई। Jharkhand का मौसम। Jharkhand के हर जिले में पश्चिमी विक्षोभ का असर पड़ा है। इस कारण कुछ दिनों से मौसम का मिजाज बदला हुआ है। न्यूनतम व अधिकतम तापमान में वृद्धि हुई है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि इकतीस जनवरी तक ऐसी ही स्थिति रहेगी। हालाँकि हल्के बादल छाए रहेंगे, लेकिन बारिश के आसार नहीं हैं। वहीं 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस व बसंत पंचमी के मौके पर आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे और मौसम शुष्क रहेगा। Ranchi में 27 जनवरी को Bharat New Zealand T twenty match है। इस दौरान बारिश नहीं होने की संभावना व्यक्त की गई है। Jharkhand में बेटे की तुलना में बेटियां कम ले रही जन्म। Jharkhand में पुत्र की तुलना में कम बेटियां जन्म ले रही है। यह तथ्य national family health survey N F H S पाँच की ताज़ा रिपोर्ट बयां कर रही है। रिपोर्ट की माने तो प्रति एक हज़ार बेटे पर मात्र आठ सौ निन्यानवे बेटियां जन्म ले रही है। वर्ष 2015-16 में यह आंकड़ा नौ सौ उन्नीस थी। चिंता की बात यह है कि शहरी क्षेत्र में शिक्षा व जागरूकता के बावजूद पिछले पाँच साल में नवजात के लिंगानुपात की स्थिति खराब हुई है। रिपोर्ट के अनुसार शहर में एक हज़ार बेटों पर मात्र सात सौ इक्यासी बेटियां जन्म लेती हैं। वहीं ग्रामीण इलाकों में एक हज़ार बेटों पर नौ सौ छब्बीस बच्चियां जन्म लेती हैं। हालाँकि कन्या भ्रूण हत्या व गिरते लिंगानुपात को रोकने के लिए पीसीपीएनडीटी एक्ट बनाया गया है। इस एक्ट के तहत प्रसव पूर्व लिंग निर्धारण पर प्रतिबंध है, लेकिन इसके बाद भी इसका उल्लंघन होता है। हालाँकि सरकार द्वारा सख्ती के लिए टीम बनाकर छापेमारी भी की जाती है। Jharkhand की बयालीस हजार सहिया हड़ताल पर। Jharkhand सरकार के स्वास्थ्य विभाग की रीढ़ मानी जाने वाली बयालीस हजार सहिया भी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चली गई है। जमशेदपुर में करीब इक्कीस सौ सहिया कर्मियों ने कार्य बहिष्कार किया।
इसके अलावा धनबाद के टुंडी सहित अन्य जगहों से इसी तरह की जानकारी मिली है। विरोध के दौरान सहिया कर्मियों ने मानदेय बढ़ाने और नियमितीकरण की मांग की है। खास बात यह है कि सहियाओं पर संस्थागत प्रसव के साथ ही स्वास्थ्य सेवाओं के चौदह बिंदुओं पर काम करने की अहम ज़िम्मेदारी है। इधर सहियाओं की हड़ताल की घोषणा से स्वास्थ्य विभाग में हलचल तेज हो गई है। पहले से ही करीब छः से सात हज़ार अनुबंध कर्मियों की हड़ताल पर रहने से स्वास्थ्य सेवाओं पर खराब असर पड़ रहा है। पश्चिमी सिंहभूम में नक्सलियों द्वारा लगाया गया आईडी में युवक घायल। पश्चिमी सिंहभूम ज़िले के गोइलकेरा प्रखंड अंतर्गत कुरकुटिया गाँव के पास नक्सलियों द्वारा लगाया गया एक आईडी ब्लास्ट हो गया, जिससे एक युवक घायल हो गया है। घायल युवक माटा अगरिया गोइलकेरा प्रखंड के हाराहासा पंचायत के कटम्पा वन ग्राम का निवासी माटा अंगरिया है। घटना के गोइलकेरा पुलिस के सहयोग से घायल युवक को गोइलकेरा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहां उसकी स्थिति को देखते हुए उसे डॉक्टर ने बेहतर इलाज के लिए चाईबासा रेफर कर दिया है। गिरिडीह में नक्सलियों ने पुल निर्माण साइट पर छोड़ा पर्चा। Jharkhand बिहार के सीमांत इलाके में नक्सलियों के द्वारा हस्तलिखित पर्चा छोड़े जाने का मामला सामने आया है। भेलवा घाटी थाना क्षेत्र के महेश किशोर गाँव के समीप नवनिर्मित पुलिया पर पर्चा रखा हुआ मिला। पर्चा में धरपहरही से भेलवा घाटी तक बन रहे सड़क व पुल पर रोक लगाने और पुल व सड़क निर्माण में लगे कंपनी के संवेदक से पैसा की मांग की गई। पर्चे में निर्माण कंपनी के संवेदक के खिलाफ लिखा गया है कि पैसे जगह पर पहुंचा दो वरना अंजाम बुरा होगा। एक दूसरे पोस्टर में लिखा गया है कि पुलिस कितना साथ देती है हम भी देखेंगे। आपको बता दें कि पोस्टर में संवेदक को 20 लाख रुपए देने को कहा गया है। यह पोस्टर भेलवा घाटी स्थित बलियारी व महेश किशोर गाँव के बीच एक पुलिया पर रखा गया था। पूर्वी सिंहभूम में डीसी के खिलाफ धरने पर बैठे जिला परिषद के प्रतिनिधि। पूर्वी सिंहभूम के समाहरणालय सभागार के समक्ष मंगलवार को जिला परिषद के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, जिला परिषद सदस्य सहित विभिन्न पंचायतों से आए मुखिया और वार्ड सदस्यों ने धरना दिया। इसमें महाधरना का नाम दिया गया है। पंचायत प्रतिनिधियों का आरोप है कि उपायुक्त सह प्रभारी उप विकास आयुक्त सह मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी विजया यादव अपने अधिकारों का उल्लंघन कर रही हैं। उन्होंने नियमों की अनदेखी करते हुए बिना जिला परिषद की अनुमति के जन सेवकों का मनमाने तरीके से तबादला कर दिया। इस बारे में जिला परिषद अध्यक्ष की ओर से सभी प्रखंडों को तबादला रद्द किए जाने का आदेश भेजा गया। इसके बावजूद जनसेवकों को विरमित कर दिया गया है। जामताड़ा के नर्सिंग होम में हैवानियत, मरीज की पत्नी के साथ सामूहिक दुष्कर्म। Jharkhand के जामताड़ा ज़िले के जामताड़ा थाना क्षेत्र के बेना स्थित निजी नर्सिंग होम में भर्ती मरीज की पत्नी के साथ सामूहिक दुष्कर्म गैंगरेप का मामला सामने आया है। इसमें चार आरोपियों को पुलिस ने जेल भेज दिया है। गैंगरेप की जानकारी मिलने पर आसपास के ग्रामीणों ने नर्सिंग होम पहुंचकर हंगामा किया।
इसमें नर्सिंग होम का एक कर्मी घायल हो गया है। सूचना मिलते ही जामताड़ा थाना की पुलिस मौके पर पहुंची और नर्सिंग होम के डॉक्टर, नर्स समेत चार लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। घटना के बाद पीड़िता के हालात खराब होने पर उसे एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पुलिस संग मुठभेड़ में मारे गए पीएलएफआई एरिया कमांडर का आज पोस्टमार्टम। Ranchi के ठाकुर गांव थाना क्षेत्र स्थित मुरला टोला में सोमवार आधी रात पुलिस से मुठभेड़ में उग्रवादी संगठन People's Liberation Front of India के एरिया कमांडर विशाल शर्मा ढेर हो गया। पुलिस को घटनास्थल से कुछ हथियार और ग्रेनेड मिले हैं। देर रात Ranchi के सीनियर एसपी किशोर कौशल भी घटनास्थल पर पहुंच गए थे। उन्होंने विशाल शर्मा के मारे जाने की पुष्टि की है। गौरतलब है कि मारा गया उग्रवादी गुमला, सिमडेगा और लोहरदगा क्षेत्र में सक्रिय रहा है। पिछले कुछ महीने से वह Ranchi जिले में सक्रिय था। Ranchi के रातू, बुढ़मू और ठाकुर गांव क्षेत्र में हाल के दिनों में हुई गोलीबारी मामले में भी पुलिस उसकी तलाश कर रही थी। cm Hemant से मिला ग्वाला समाज। यदुवंशी ग्वाला समाज का प्रतिनिधिमंडल ने चाईबासा परिसदन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। इस मौके पर समाज के प्रतिनिधिमंडल द्वारा ऑनलाइन पोर्टल में विसंगति होने के कारण पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां जिले में ग्वाला समाज के विद्यार्थियों को प्रमाण पत्र बनाने में आ रही समस्या से अवगत कराते हुए इस संबंध में ज्ञापन सौंपते हुए इनके समाधान का आग्रह किया। मुख्यमंत्री ने समाज के प्रतिनिधियों की बातों को गंभीरता से सुना और मौके पर ही उपायुक्त से इस विषय पर चर्चा करते हुए समस्या के समाधान करने पर दिशा निर्देश दिया। मुख्यमंत्री ने ऑनलाइन पोर्टल में ग्वाला जाति से संबंधित विसंगति की समस्या का समाधान करने का आश्वासन दिया है। सरस्वती पूजा के लिए चंदा नहीं देने पर गर्भवती महिला से मारपीट, ग्यारह पर एफआईआर दर्ज। सड़क पर गाड़ियों को रोककर सरस्वती पूजा के लिए चंदा उठा रहे कुछ युवकों ने एक दंपति के साथ मारपीट की है। घटना बिंदा पाथर थाना क्षेत्र के लकड़ा कुंदा गांव के समीप हुई। सोमवार की शाम सरस्वती पूजा की चंदा उठा रहे युवकों ने इस रास्ते से जा रहे देवघर जिले के खागा थाना क्षेत्र के घोड़ादाहा निवासी मलिंद मुर्मू व उनकी पत्नी सुनीता किस्कू को रोका। चंदा देने से इनकार करने पर वहां मौजूद युवकों ने पति पत्नी के साथ मारपीट की। इस दौरान महिला को गंभीर चोट आई है और इसका इलाज सदर अस्पताल जामताड़ा में किया जा रहा है। बता दें, बारह युवकों पर गर्भवती महिला के साथ मारपीट व बारह हजार तीन सौ रुपये की छिनताई के आरोप में केस दर्ज किया गया है। दल बदल मामले में बाबूलाल मरांडी की याचिका खारिज। दल बदल मामले में स्पीकर पर पक्षपात का आरोप लगाने वाले भाजपा नेता बाबूलाल मरांडी की याचिका को हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया। जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा है कि दल बदल से संबंधित मामला स्पीकर के यहाँ लंबित है, ऐसे में अदालत उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकती, इसलिए बाबूलाल मरांडी की याचिका को खारिज किया जाता है। गौरतलब है कि पाँच जनवरी को सभी पक्षों की ओर से बहस पूरी होने के बाद अदालत ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था।
जेएससीए स्टेडियम टिकट काउंटर पर हंगामा। Ranchi में Bharat New Zealand T twenty match को लेकर टिकट की बिक्री शुरू हो गई है। जेएससीए इंटरनेशनल स्टेडियम कॉम्प्लेक्स के काउंटर से टिकट की बिक्री की जा रही है। मंगलवार को टिकट लेने पहुँचे एक युवक ने हंगामा कर दिया। उसने पुलिसकर्मियों के साथ बदतमीजी भी की। उसके बाद पुलिस ने हल्का बल प्रयोग कर कार्रवाई करते हुए उसे हिरासत में ले लिया है। बता दें, 27 जनवरी को होने वाले अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच को लेकर 24 जनवरी मंगलवार से टिकट काउंटर खोल दिए गए हैं। काउंटर खुलते ही मैच देखने वाले लोगों की काउंटर पर भीड़ बढ़ गई है। भीड़ को देखते हुए पुलिस और प्रशासन के लिए सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत रखना एक चुनौती बन गई है। इसी बीच एक युवक द्वारा भगदड़ मचाने का प्रयास किया गया, जिसको लेकर पुलिस ने युवक के साथ सख्ती बरती और उसे हिरासत में ले लिया है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.